हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading। एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके पार्टनर आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं फरवरी 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि फरवरी 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि Valentine Special है, तो इस रीडिंग में हमारे पास तीन पाइल्स की जगह पे फोर पाइल्स हैं। एंड फर्स्ट पाइल में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज रहेंगी, सेकंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज होंगी, एंड थर्ड पाइल में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। एंड देखिए, फोर्थ पाइल को जैसे कि आप सब लोग रीड कर पा रहे होंगे, हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है। और इस पाइल में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर सीक्रेटली आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर वो क्या मन ही मन कहना चाहते हैं और आपको नहीं कहते हैं। एंड कैंसेरियंस, इस रीडिंग में हम देखेंगे कि आपकी फरवरी मंथ में क्या एनर्जीज रहेंगी। और ओवरऑल के लिए कैंसेरियंस, अगर आपकी एनर्जीज देखें तो एक चीज़ बहुत ही क्लियर दिख रही है कि जो भी इस रिलेशनशिप में हो रहा है या फिर आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, आप बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। आपकी तरफ से बहुत एक विल पावर, डिटर्मिनेशन हर चीज़ के लिए रहती हुई दिख रही है। और देखिए, स्पेसिफिकली देखें तो यहाँ पे केज लव के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें एक चिड़िया पिंजरे में बंद है और कुछ ऐसा ही आप भी डीपर लेवल पे कुछ टाइम से या फिर फरवरी स्टार्टिंग में महसूस कर रहे हैं। और देखिए, जनरल रीडिंग है तो सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं, डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं।
जिसको लेकर आप एक बंधन सा महसूस कर रहे हैं, एक जकड़न सी महसूस कर रहे हैं। कुछ कैंसेरियंस के लिए पार्टनर की तरफ से लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं या फिर उनका कोई बिहेवियर, एक्शन हो सकता है। और कुछ कैंसेरियंस के लिए फैमिली की तरफ से कुछ रिस्ट्रिक्शंस, कुछ लिमिटेशंस हो सकती हैं। और कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि उनके खुद के थॉट्स, इनफैक्ट मैं कहूँगी negative thoughts, belief systems, emotions और फीलिंग्स की वजह से आप एक जकड़न महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि जैसे आप बंद गए हैं, आप जैसे खुल के कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए, जो भी मन ही मन के लिए आप महसूस कर रहे हैं, सरफेस लेवल के लिए एम्परर का कार्ड कहता है कि कोई देख के आपको जान नहीं सकता कि अगेन आपके मन में क्या चल रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे एम्परर का कार्ड मैच्योरिटी की बात करता है। बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही असर्टिवली हर चीज़ को डील करने की बात करता है। और देखिए ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। आप डिसिप्लिन से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कहीं अपने लिए स्टैंड्स भी लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए मिड फरवरी के लिए यहाँ पे love language and ace of pentacles के कार्ड्स हैं। और लव लैंग्वेज का कार्ड कहता है कि जो भी आप अपने पार्टनर को कहना चाहते हैं आप बहुत ही प्यार से कम्युनिकेट करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं, डिफरेंट बातें हो सकती हैं, लेकिन लव लैंग्वेज के ऊपर एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। और एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं कमिटमेंट की बात करता है, स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है, कॉन्क्रीट चीज़ों के होने की या मिलने की बात करता है। तो देखिए नटशेल में या तो आप एक कमिटमेंट अपने पार्टनर को दे रहे हैं या फिर आप अपने पार्टनर से एक कमिटमेंट चाह रहे हैं। और यही सब चीज़ें बहुत ही प्यार से आप अपने पार्टनर को कम्युनिकेट करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई अब कुछ कॉन्क्रीट इस रिलेशनशिप में होना चाहिए, बातें बहुत हो गई, मज़ा मस्ती बहुत हो गई। अगेन मैं कहूँगी कि एक स्टेबिलिटी आप चाहते हुए दिख रहे हैं और यही चीज़ें कम्युनिकेट भी बहुत प्यार से करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं एंड ऑफ फरवरी के लिए स्ट्रेंथ एंड टफ लव के कार्ड्स सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। देखिए टफ लव के कार्ड में लिखा हुआ है this love acts tough और detached as a protection of the heart. तो देखिए बहुत ही क्लियरली कैंसेरियंस ये कार्ड कहता है कि आप किसी लेवल पे या तो एक डिटैचमेंट लाना चाह रहे हैं या फिर ला रहे हैं। और देखिए इसके पीछे मकसद यही है कि आप अब और हर्ट नहीं होना चाहते हैं। हो सकता है कि पीछे आप बहुत इमोशनल हुए, बहुत सेंटिमेंटल हुए, एंड इन द प्रोसेस आप बहुत हर्ट भी हुए। तो अब कहीं आप अपने हार्ट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, अपनी फीलिंग्स को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए स्ट्रेंथ का कार्ड भी कहता है कि कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज रह सकते हैं जिनको आप बहुत स्ट्रांगली, बहुत बोल्डली डील कर रहे हैं। और कहीं देखिए अगेन एक स्ट्रेंथ दिख रही है, कहीं एक टफनेस आपकी एनर्जीज में दिख रही है। आप बियॉन्ड द पॉइंट चीज़ों से इफेक्ट नहीं होना चाह रहे हैं, नहीं हो रहे हैं। और कहीं you know अगेन मैं कहूँगी कि आप इमोशनल नहीं हो रहे हैं, आप मेल्ट नहीं हो रहे हैं किसी भी बात से। तो देखिए ओवरऑल के लिए अगर हम फरवरी मंथ में आपकी एनर्जीज देखें कैंसेरियंस, तो इमोशंस मिसिंग दिख रही हैं, फीलिंग्स और सेंटिमेंट्स मिसिंग दिख रहे हैं, ज़्यादा एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच दिख रही है, ज़्यादा आप you know अगेन मैं कहूँगी कि टफ तरीके से हर चीज़ को डील कर रहे हैं, या फिर खुद भी आप चीज़ों को लेकर बहुत टफ रहते हुए दिख रहे हैं। तो ये थी कैंसेरियंस आपकी एनर्जीज। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज रहेंगी फरवरी मंथ में। तो देखिए सबसे पहले कार्ड्स कैंसेरियंस आपके पार्टनर के लिए हैं two of wands reverse and destiny point. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर फरवरी स्टार्टिंग में आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, वो एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, कहीं वो नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा वो नहीं कर रहे हैं या फिर अगेन मैं कहूँगी नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, इनफैक्ट सब कैंसेरियंस के पार्टनर के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन इन कार्ड्स के हिसाब से कैंसेरियंस कहीं you know बहुत कॉन्फिडेंट किसी चीज़ को लेकर वो महसूस करते हुए नहीं दिख रहे हैं। और डेस्टिनी पॉइंट का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर अगेन कोई डिसीजन, कोई चॉइस उनको लेनी है और वही डिसीजन, वही चॉइस वो नहीं ले पा रहे हैं। कहीं वो अपने आप को क्रॉस रोड्स पे पा सकते हैं जहाँ पे उनको नहीं समझ में आ रहा कि वो क्या डायरेक्शन ले, क्या पाथ लें, और शायद इसीलिए इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन उतने एक्शन, उतने इनिशिएटिव्स उस डायरेक्शन में नहीं ले रहे हैं। और देखिए यहाँ पे डीपर लेवल के लिए विशेस का कार्ड कहता है कैंसेरियंस आप अपने पार्टनर के लिए एक विश हैं, एक डिज़ायर है जो वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। और देखिए शायद इसीलिए वो नेक्स्ट लेवल पे भी इस रिलेशनशिप को लेकर जाना चाहते हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि किसी चीज़ को लेकर डिसीजन, चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए जो भी इस रिलेशनशिप में हो रहा है, कहीं मिड फरवरी में यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि एक रिजेक्शन, एक अकेलापन वो महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे भी सब कैंसेरियंस के पार्टनर के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन कैंसेरियंस अगर हम आपकी एनर्जीज देखें तो आपके लिए यहाँ पे एम्परर का कार्ड था, टफ लव का भी कार्ड था।
तो कहीं देखिए आप बहुत एक you know tough energies में रह रहे हैं, आपकी तरफ से इतना अफेक्शन, इतना अटेंशन वो नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए आपकी रीडिंग में मैंने कहा भी था कि आप चीज़ों को लेकर इमोशनल नहीं हो रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा एक you know tough तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और ये एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है कि आपके पार्टनर एक रिजेक्शन आपकी तरफ से किसी भी लेवल पे महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि वो बहुत एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं और हो सकता है कि आपको बहुत ही मैच्योरिटी के साथ अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को एक्सप्रेस भी करें। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए ट्रायंगल का कार्ड कहता है कि किसी तीसरे इंसान की वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं और हो सकता है कि देखिए इसी वजह से भी वो एक रिजेक्शन महसूस कर रहे हैं। और देखिए ये तीसरा इंसान किसी की भी तरफ से हो सकता है और कोई भी हो सकता है। कुछ कैंसेरियंस के पार्टनर की तरफ से हो सकता है और कुछ कैंसेरियंस के पार्टनर को ऐसे लग सकता है कि कैंसेरियंस आप किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कैंसेरियंस आपका कोई फैमिली मेम्बर या फिर आपके पार्टनर का कोई फैमिली मेम्बर या फ्रेंड सर्कल क्लोज वन भी हो सकता है। इनफैक्ट देखिए कोई भी इंसान हो सकता है। नटशेल में आपका कैंसेरियंस क्लोज वन या फिर आपके पार्टनर का क्लोज वन या फिर आप किसी की तरफ टेम्परेरीली अट्रैक्ट हो रहे हैं, आपके पार्टनर अट्रैक्ट हो रहे हैं। अगेन कोई भी तीसरा इंसान हो सकता है जिसकी वजह से भी इस रिलेशनशिप में फरवरी एंड में या फिर फरवरी मंथ में कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं। और ऐसा देखिए आपके पार्टनर ज़्यादा महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और ये थी कैंसेरियंस आपके पार्टनर की एनर्जीज। एंड नेक्स्ट रीडिंग में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the world reverse and royal crown. और देखिए द वर्ल्ड का कार्ड टैरो में कंप्लीशन की बात करता है, एंडिंग एंड बिगनिंग्स की भी बात करता है। और आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है तो इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कैंसेरियंस ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकता है। कुछ कैंसेरियंस या फिर उनके पार्टनर के लिए हो सकता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके इस रिलेशनशिप को नए सिरे से शुरू करना चाह रहे हैं या फिर एक नई बिगनिंग इस रिलेशनशिप के लिए किसी लेवल पे लाना चाह रहे हैं। और कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप को ही किसी लेवल पे एंड करके अपने लिए एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ये एनर्जीज़ बहुत ही कम कैंसेरियंस के लिए दिख रही हैं। और देखिए जो भी हो रहा है कहीं एक अधूरापन, एक इनकम्प्लीट एनर्जीज़ कैंसेरियंस आप या फिर आपके पार्टनर महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि सरफेस लेवल पे जो भी हो रहा है कहीं रॉयल क्राउन का कार्ड कहता है this love brings honour and recognition. तो कैंसेरियंस या तो आपको आपके पार्टनर की वजह से एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन मिल रहा है।
या फिर आपके पार्टनर को इस रिलेशनशिप या फिर आपकी वजह से एक अप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन मिल रहा है। और देखिए मिड फरवरी के लिए यहाँ पे first petal and the magician reverse के भी कार्ड्स हैं। और फर्स्ट पेटल का कार्ड कहता है something is beginning to fade and fall apart, a flower can not bloom again. तो देखिए हो सकता है पीछे कुछ इश्यूज, कुछ मसले आप दोनों के बीच में रहे, या फरवरी मंथ में अगेन कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं, या फिर अदरवाइज भी एक अट्रैक्शन, एक कनेक्ट किसी लेवल पे थोड़ा सा कम होना शुरू होता हुआ दिख रहा है। और अगर ऐसा आप भी कैंसेरियंस पाएँ तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए मेरा ये मानना है कि किसी भी चीज़ को स्टार्टिंग में ही अगर हम करेक्ट कर लेते हैं तो उसको बड़ा होने से हम रोक लेते हैं। और देखिए वैसे भी टैरो गाइडेंस के लिए होता है, तो इस चीज़ से आप गाइडेंस लें और अपने रिलेशनशिप को आप ज़रूर बेटर करने की कोशिश करें। एंड देखिए सरफेस लेवल के लिए द मैजिशियन रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की एनर्जीज काफ़ी कंट्रोलिंग, डोमिनेटिंग हो सकती हैं, अपने तरीके से चीज़ें करना चाह रहे हैं। और देखिए ज़्यादा आपकी दिख रही हैं कैंसेरियंस, क्योंकि आपके लिए द एम्परर का कार्ड था। और देखिए ओवरऑल के लिए देखें तो मैजिशियन कहीं मैनिपुलेटिव एनर्जीज़ की बात करता है, कहीं डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। और यहाँ पे भी देखिए कैंसेरियंस आप दोनों की या फिर आप दोनों में से किसी एक की रह सकती हैं। और देखिए जिसकी भी ऐसी एनर्जीज़ हों कैंसेरियंस, आपने थोड़ा सा ख्याल रखना है कि इस मैनिपुलेशन के पीछे मोटिव्स और इंटेंशंस ठीक हों, और थोड़ा सा अलर्ट भी रहना है, थोड़ा सा कॉशियस भी रहना है। और जो भी देखिए मिड फरवरी तक हो रहा है, कहीं एंड फरवरी में चीज़ें किसी लेवल पे बेटर होती हुई दिख रही हैं। और देखिए चैरियट का कार्ड कहता है कि आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेके कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं या बढ़ रहे हैं। इन नटशेल देखिए ये रिलेशनशिप आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। और देखिए लेटर का कार्ड भी कहीं मैसेजेस की बात करता है, कम्युनिकेशन की बात करता है, कनेक्ट की बात करता है। तो पीछे देखिए अगर आप दोनों के बीच में किसी भी लेवल पे मिसकम्युनिकेशन हुआ या फिर इतनी बातचीत नहीं हुई, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का गैप आया, तो लेटर का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड चीज़ें बेटर होती हुई दिख रही हैं, ठीक ठाक होती हुई दिख रही हैं, यानी कि आपकी बातचीत होती हुई दिख रही है, आप लोगों के बीच में कम्युनिकेशन होता हुआ दिख रहा है।
और देखिए चैरियट का कार्ड कहीं ट्रैवल की भी बात करता है और वर्ल्ड का कार्ड भी कहीं ट्रैवल की बात करता है। तो कैंसेरियंस, या तो आप हो सकता है फरवरी मंथ में ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आप दोनों एक साथ ही फरवरी मंथ में ट्रैवल कर रहे हैं। तो देखिए नटशेल में जो भी अगेन मैं कहूँगी कि मिड फरवरी तक हो रहा है, कहीं एंड फरवरी में चीज़ें ठीक ठाक होती हुई दिख रही हैं, ये रिलेशनशिप आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है, आप दोनों के बीच में अच्छी खासी या ठीक ठाक बातचीत भी होती हुई दिख रही है। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए फरवरी मंथ की एनर्जीज। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की सीक्रेट क्या इंटेंशंस हैं आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है व्हाट इफ़, और ये कार्ड कहता है कि आपके पार्टनर कैंसेरियंस किसी चीज़ को लेकर हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि बहुत कॉन्फिडेंट नहीं हैं। एक डाउट उनके मन में आ रहा है कि अगर ऐसा हुआ तो फिर क्या होगा, अगर वैसा हुआ तो क्या होगा। और शायद इसीलिए देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड में हमने देखा था कि वो रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन उसी से ही रिलेटेड रिक्वायर्ड एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। तो देखिए कैंसेरियंस, ये जनरल रीडिंग होती है और यहाँ पे सब कैंसेरियंस के पार्टनर के लिए डिफरेंट सिचुएशन हो सकती है, लेकिन ये आपका रिलेशनशिप है। और देखिए अगर आपको क्लू दे रहे हैं कार्ड्स तो इन क्लू को आप थोड़ा सा और समझने की कोशिश करें तो आप जान पाएंगे कि क्यों आपके पार्टनर एक डाउट में है, और इसको आप किसी लेवल पे करेक्ट करके अपने रिलेशनशिप को भी और बेटर कर सकते हैं। और देखिए यही टैरो का मकसद भी होता है। और यहाँ पर देखिए my love is only for you का कार्ड कहता है कि आपके पार्टनर आपको कहना चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ही उनके मन में प्यार और मोहब्बत है, या मैं कह सकती हूँ कि आपके अलावा उनकी ज़िंदगी में और कोई नहीं है। और देखिए वी विल बी टुगेदर का कार्ड कहता है कि आपके पार्टनर आपको कहना चाहते हैं कि जो भी इस रिलेशनशिप में हो रहा है या फिर जो भी आगे हो, आप दोनों हमेशा हमेशा साथ रहेंगे। और मैं कह सकती हूँ कि आप दोनों you know हर हाल में साथ रहेंगे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए आपके पार्टनर की तरफ से मैसेजेस। एंड uh, अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।